नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं cricket world cup one day league B के आज के मुकाबले के बारे में जो खेला जाना है केन्या और हांगकांग दोनों ही टीमों के बीच में। तो दोस्तों, टीम के कॉम्बिनेशन को सेट करने से पहले बात करते हैं दोनों ही टीमों के अब तक के टूर्नामेंट सफ़र के बारे में। सबसे पहले यदि बात करें केन्या के बारे में तो चार मुकाबले ये अभी तक खेल चुके हैं, दो मुकाबले जीते हैं और दो मुकाबलों में इन्हें हार मिली है। वहीं अगर हांगकांग के बारे में बात करें तो चार मुकाबले इन्होंने भी खेले हैं, तीन मुकाबले जीते हैं और एक मुकाबले में इन्हें हार मिली है। दोनों ही टीमें इस टूर्नामेंट में एक बार आमने सामने हुई हैं। दोस्तों, वो मुकाबला हांगकांग ने तीन विकेट से जीत लिया है। यानी अब यहाँ से देखें तो एक बार फिर हांगकांग की टीम का पलड़ा हमें काफ़ी ज़्यादा भारी दिखने वाला है। दोस्तों, ये मुकाबला भी कंपोला में ही कंपोला में ही खेला जाना है। बारह मुकाबले अभी तक इस ग्राउंड पर खेले गए हैं, जिनमें सात मुकाबले ऐसे रहे हैं जो पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, वहीं पांच मुकाबले ऐसे रहे हैं जो बाद में यानी कि चेस करने वाली टीम ने जीते हैं। अब देखा जाए दोस्तों तो टॉस इतना इंपॉर्टेंट होने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी हम टॉस के आधार पर ही अपनी टीम तैयार करने वाले हैं, क्योंकि एवरेज स्कोर की यदि यहाँ पर बात करें दोस्तों तो एवरेज स्कोर काफ़ी कम है। लेकिन हांगकांग की बात करें, <clears throat> यदि हांगकांग पहले बल्लेबाजी करता है तो ये स्कोर आपको ढाई सौ प्लस दिखने वाला है। वहीं अगर केनिया पहले बल्लेबाजी करता है तो ये स्कोर एक सौ अस्सी के पास रहने वाला है। और विकेटों की संख्या के बारे में बात करें तो हांगकांग के लगभग छः से सात ही विकेट गिरेंगे। वहीं अगर दोस्तों केन्या के बारे में बात करें तो नौ से दस विकेट इनकी टीम के गिरने वाले हैं। यानी इसी के आधार पर टीम तैयार हम करने वाले हैं। दोस्तों, इसकी फाइनल अपडेट हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कराएंगे। यदि आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से ज्वाइन नहीं हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिलेगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। फाइनल टीम फाइनल अपडेट दोस्तों, टॉस की जानकारी हम TELEGRAM CHANNEL पर ही आपके लिए देने वाले हैं। और यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। और दोस्तों, वीडियो को देखते हुए ही आप लाइक कर कर चलिएगा। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ में। देखने वाले हैं किस प्रकार के बल्लेबाज को हम यहाँ से अपनी टीम में शामिल कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पर बात करें तो हांगकांग के ये दोनों ही बल्लेबाज नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हैं। यदि दोस्तों इन्हें प्लेइंग मिलेगी तो इनको नहीं मिलेगी और इनको प्लेइंग मिलेगी तो इस बल्लेबाज को प्लेइंग नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले इन दोनों ही बल्लेबाजों के बारे में बात करें दोस्तों, जैमी जैमी एटकिंसन ने शुरुआत के दो मुकाबले खेले हैं और जहाँ पर नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए छः और नौ रन की पारी खेली है। वहीं दोस्तों जिसान अली के बारे में बात करें तो तीन मुकाबले तीसरे नंबर पर इन्होंने इन, तीसरे नंबर पर बैटिंग करने ये भी आते हैं। पहले दो मुकाबले नहीं खेले हैं, लेकिन बाद के दोनों मुकाबलों में उन्नीस और अठारह रन की पारी इनके बल्ले से निकली है। अब यहाँ से देखें तो दोनों ही बल्लेबाजों में से किसी एक बल्लेबाज को प्लेइंग मिलेगी और यदि हांगकांग पहले बल्लेबाजी करता है तो इन दोनों में से आप किसी एक प्लेयर को यहाँ से अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। लेकिन बात करें सबसे ज़्यादा सिलेक्शन यानी इरफान करीम के बारे में, तो लगातार होंग तो लगातार कीनिया के लिए नंबर तीन पर बल्लेबाजी कर रहे हैं और ऐसे में दोस्तों रनों की बात करें तो ज़्यादा बड़े स्कोर अभी तक हमें देखने को नहीं मिले हैं। मात्र एक ही मुकाबले में थर्टी थ्री रनों की पारी खेली है, बाकी दोस्तों लगभग लगभग स्कोर इनका कम ही रहा है। लेकिन अब बात करें किस बल्ले किस विकेट कीपर को टीम में शामिल करेंगे, तो जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी हम उसके विकेट कीपर को अपनी टीम में शामिल कर कर चलने वाले हैं। अब बात करें बल्लेबाजों के बारे में तो काफ़ी लंबी लिस्ट यहाँ पर आपको दिख रही है, लेकिन शुरुआत करते हैं सबसे पहले बाबर हयात के बारे में। लगातार दोस्तों हांगकांग के लिए नंबर चार पर बैटिंग कर रहे हैं और पहले मुकाबले में उनतीस, इसके बाद दोस्तों तेरह, इसके बाद एक बड़ी पारी इनके बल्ले से आई है वन थर्टी नाइन रनों की। इसके बाद दोस्तों पिछले मुकाबले में शानदार उनचालीस रनों की पारी खेली, यानी ये बल्लेबाज निश्चित तौर पर आपको अपनी टीम में शामिल करना है। और दोस्तों कोशिश करिएगा आप इन्हें ग्रैंड लीग का कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई कर कर चल सकें। वहीं अगर बात करें दोस्तों एलेक्स ओवेंडा के बारे में, तो केन्या के लिए लगातार ये बल्लेबाज ओपन कर रहा है। हालांकि एक ही मुकाबले में 115 रन की बड़ी पारी इन्होंने खेली है, लेकिन इसके अलावा दोस्तों इनके बल्ले से कोई बड़ी पारी नहीं आई है। लेकिन फिर भी टीम के लिए ओपन कर रहे हैं, एक शतक इस टूर्नामेंट में लगा चुके हैं, तो आपकी टीम में इनकी जगह होना जरूरी है। वहीं अगर बात करें दोस्तों राकेश पटेल के बारे में, तो अपनी टीम के लिए लगातार पाँचवें नंबर पर ये बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहा है। दोस्तों ये एक ऐसा प्लेयर है जिसे आप अपनी टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई कर कर चल सकते हैं, क्योंकि ये आपको बैटिंग करने के साथ साथ बॉलिंग भी कर कर देने वाले हैं। और अभी तक इनके द्वारा खेले गए चार मुकाबलों में उन्नीस ओवर फेंकने के बाद एक विकेट भी अपनी टीम के लिए निकाल कर ये दे चुके हैं। पहले मुकाबले में चार रन बनाए हैं, लेकिन इसके बाद लगातार इनके बल्ले से रन निकल रहे हैं, इसलिए ये बल्लेबाज ऐसा है जो आप आसानी से captain vice captain grand league में तैयार कर सकते हैं, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में ये बल्लेबाज बल्लेबाजी करने आ रहा है। और केन्या का टॉप ऑर्डर हमेशा फ्लॉप रहा है दोस्तों, इस टूर्नामेंट में केन्या का टॉप ऑर्डर फ्लॉप रहा है, तो ऐसे में मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज ही केन्या के लिए रन कर रहे हैं, तो ये प्लेयर आपके लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात करेंगे किंचित शाह के बारे में। दोस्तों हांगकांग के लिए ये बल्लेबाज बल्लेबाजी करने पाँचवें नंबर पर आने वाला है और ऐसे में रनों की बात करें तो टूर्नामेंट के पहले ही मुकाबले में 102 रन की पारी खेली है, इसके बाद 15, इसके बाद दो और पिछले मुकाबले में 14 रन इनके बल्ले से निकले हैं। और अभी तक दो मुकाबलों में बॉलिंग की है, ऐसे में टोटल चार ओवर फेंके हैं और दो विकेट निकाल कर दिए हैं। हालांकि इनकी बॉलिंग करने के चांसेस काफ़ी कम हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों देखा जाए किंचित शाह के पुराने रिकॉर्ड्स भी काफ़ी शानदार हैं और मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं और पहले बल्लेबाजी आती है हांगकांग की टीम की, तो आप इस बल्लेबाज को निश्चित तौर पर अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। इसके अलावा बात करेंगे दोस्तों ओडीएम्बो के बारे में, दो परसेंट लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। पहले दो मुकाबले इन्होंने खेले हैं, लेकिन इसके बाद के दो मुकाबले इन्होंने नहीं खेले हैं। पहले जो दो मुकाबले इन्होंने खेले हैं पाँचवें और चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए हैं, सबसे अच्छी बात दोस्तों इसके लिए साथ ये है कि ये प्लेयर आपको पार्ट टाइम बॉलिंग कर कर देने वाला है। दोनों ही मुकाबलों में चार चार ओवर फेंके हैं और एक एक विकेट निकाल कर टीम के लिए दिया है। हालांकि रनों की बात करें ज़्यादा नहीं है, लेकिन यदि प्लेइंग मिलती है तो आप ग्रैंड लीग में इनको ट्राई जरूर कर सकते हैं, क्योंकि पाँचवें नंबर पर केन्या के लिए बैटिंग करने आएंगे, ओवर दोस्तों करने ही वाले हैं। ऐसे में एक से दो विकेट निकालते हैं और बीस से पच्चीस रन करते हैं तो निश्चित तौर पर ग्रैंड लीग में डिफरेंट पिक के तौर पर आपकी टीम में ये प्लेयर शामिल होने वाला है। अब बात करेंगे निजाकत खान के बारे में। दस परसेंट लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। हांगकांग के लिए ये बल्लेबाज लगातार ओपन कर रहा है। हालांकि रनों की बात करें तो शुरुआत तो इनको मिल रही है, लेकिन इन स्कोर को ये बड़ी पारियों में तब्दील नहीं कर पा रहे हैं। अब ये प्लेयर थोड़ा ऐसा है कि हेड टू हेड टीम में दोस्तों रिस्क इनको लेना हो सकता है। अब बात करें दोस्तों आदित्य गोराबरा के बारे में, दस परसेंट लोगों ने इन्हें भी अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये भी हांगकांग के लिए ओपन ही कर रहे हैं और दोस्तों इनकी भी शुरू इनको भी शुरुआत तो मिल रही है, पर अपनी पारियों को बड़े स्कोर में तब्दील ये नहीं कर पा रहे हैं। अब ये दोनों ही प्लेयरों में से आपको दोस्तों ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, क्योंकि केन्या की टीम इतनी मजबूत नहीं है, इनकी बॉलिंग लाइनअप इतना मजबूत नहीं है, कमज़ोर बॉलिंग लाइनअप है, इसलिए इन दोनों ही बल्लेबाजों में से आपको दोस्तों ग्रैंड लीग में तैयार करना है और कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इनको तैयार कर कर चल सकते हैं। अब बात करेंगे दोस्तों केन्या के ओपनर दोस्तों ऋषभ पटेल के बारे में, तो ये भी लगातार अपनी टीम के लिए ओपन कर रहे हैं। हालांकि पहले ही मुकाबले में उनचास इन्होंने बनाए हैं, लेकिन इनके बाद दोस्तों इनको शुरुआत भी ढंग से नहीं मिल पा रही है। अब देखा जाए ये तीनों ही बल्लेबाज नीचे के ओपन कर रहे हैं, लेकिन हमने आपको बार बार बताया है कि दोस्तों इस टूर्नामेंट में मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजी बड़ा स्कोर कर कर जा रहे हैं, तो ऐसे में हेड टू हेड टीमों से आप इन प्लेयरों को ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। अब बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन से। दोस्तों उसके पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप यहाँ तक आए हैं इसका मतलब आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लग रहा है। और दोस्तों वीडियो को लाइक करने के साथ ही सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों TELEGRAM CHANNEL जुड़ना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि फाइनल अपडेट वहीं पर हम आपके लिए प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो आइए सीधे चलते हैं अपन ऑलराउंडर सेक्शन पर। सबसे बड़ा नाम दोस्तों एजाज खान। किसी भी प्रकार की लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करें, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में ये आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखने वाले हैं और अब तक लगातार दोस्तों इनके बल्ले से ठीक ठाक स्कोर निकल कर आ रहा है। अब ऐसे में बात करें बॉलिंग की, तो लगातार ये आपको दोस्तों कम से कम छः से सात ओवर कंटिन्यू फेंक कर देने वाले हैं। पहले मुकाबले में तीन विकेट, दूसरे मुकाबले में एक, इसके बाद एक और इसके बाद दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं, यानी कि सात विकेट चार मुकाबलों में निकाल चुके हैं और ये आपको कम से कम छः से सात ओवर फेंक कर देने वाले हैं। तो ये एक ऐसा प्लेयर है जिसे आप किसी भी प्रकार की लीग का कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा बात करेंगे कॉलिंस ओबाया के बारे में। दोस्तों स्पिनर ये बॉलिंग स्पिन बॉलिंग ये करते हैं। मिडिल ऑर्डर में ये आपको बल्लेबाजी करते हुए देखने वाले हैं। केन्या के बल्लेबाज हैं, इनकी बैटिंग निश्चित तौर पर आने वाली है। पहले मुकाबले में ग्यारह, दूसरे मुकाबले में ग्यारह, इसके बाद अठासी और इसके बाद ग्यारह रन इन्होंने बनाए हैं। और बॉलिंग की बात करें तो चार मुकाबलों में सत्रह ओवर फेंके हैं, मतलब तीन से चार ओवर ये आपको कर कर देने वाले हैं। हालांकि दो ही विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। अब यहाँ से देखें तो आप हेड टू हेड टीम से इस प्लेयर को ड्रॉप कर कर चल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों नीचे बैटिंग करने आ रहे हैं, रन इतने बड़े कर नहीं रहे हैं और बॉलिंग भी आपको मात्र तीन से चार ओवर ही कर कर देने वाले हैं। इससे अच्छा ऑप्शन हमें नीचे मिलने वाला है मुर्तजा, उसे हम अपनी टीम में शामिल लेकर शामिल कर कर चलेंगे। लेकिन उसके पहले बात करेंगे सचिन बुदिया के बारे में। तो batting order सातवें आठवें नंबर पर इनका आता है, यानी काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो अभी तक मात्र चार ही ओवर फेंके हैं और कोई विकेट इनको नहीं मिला है, इसलिए आप इस प्लेयर को तो ड्रॉप कर कर जरूर चलें। वहीं अगर बात करने वाले हैं अपन दोस्तों यासीम मुर्तज़ा के बारे में, तो ये बल्लेबाज आपको हांगकांग की तरफ से छठवें और सातवें नंबर पर बैटिंग करते हुए देखने वाला है। तो रन तो इनके ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन बॉलिंग लिहाज से हम इन्हें अपनी टीम में शामिल करेंगे। दोस्तों रनों की पहले बात करते हैं तो सिंगल डिजिट में स्कोर किया है, डबल डिजिट में अभी तक ये नहीं पहुंचे हैं क्योंकि काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं, दो मुकाबलों में इनको बैटिंग नहीं मिली है। अब बॉलिंग की बात करते हैं दोस्तों, बॉलिंग में छत्तीस ओवर ये अभी तक चार मुकाबलों में फेंक चुके हैं और ऐसे में आठ विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। यानी यहाँ से एवरेज देखें दोस्तों आपको आठ से नौ ओवर ये बॉलर आपको बॉलिंग कर कर देने वाला है। और पहले ही मुकाबले में एक विकेट निकाला था, इसके बाद दोस्तों तीन विकेट निकाले हैं, इसके बाद तीन विकेट और लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला है। यानी देखा जाए केन्या के batting order कमज़ोर है तो उनके सामने ये विकेट आपको ज़रूर निकाल कर देने वाले हैं। दोस्तों इतना जोर हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि आप इन्हें ग्रैंड लीग का कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकें, यानी कैप्टन वाइस कैप्टन आप ग्रैंड लीग का इन्हें ट्राई ज़रूर कर कर चल सकते हैं। इसके अलावा बात करेंगे हरलूम हर्षद के बारे में, चार परसेंट लोगों ने लिया है, दो ही मुकाबले खेले हैं दोस्तों, टोटल छः ओवर फेंके हैं और एक विकेट निकाला है, तो इसको प्लेयर को आप ड्रॉप कर कर चलें। वहीं अगर बात करें दोस्तों अपन नगोचे के बारे में, छः परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है, तीन मुकाबले खेले हैं, चौबीस ओवर फेंके हैं, तीन विकेट टीम के लिए निकाले हैं और ये तीनों विकेट दोस्तों एक ही टीम के सामने निकाले हैं, मतलब बचे हुए दो मैचों में इनको विकेट नहीं मिले हैं। अब यहाँ से देखें तो मात्र आप दो से तीन ही ऑलराउंडर प्लेयरों को ले सकते हैं, दो प्लेयर आपको हेड टू हेड टीम में लेना है और दोस्तों तीन प्लेयर आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर कर चल सकते हैं। अब बॉलिंग की बात करते हैं दोस्तों, तो ओटियोनो आपके लिए बेहतरीन बॉलर हो सकता है केन्या की तरफ से, क्योंकि अभी तक इनके द्वारा चार मुकाबलों में पच्चीस ओवर फेंके गए हैं, सात विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। हालांकि इन सात विकेटों को बांटें तो पहले ही मुकाबले में पाँच विकेट निकाले हैं, इसके बाद दूसरे मुकाबले में दो विकेट निकाले हैं, यानी बाद के दोनों मुकाबलों में इनको विकेट नहीं मिले हैं, लेकिन फिर भी ये आपको दोस्तों पाँच से छः ओवर बॉलिंग कर कर देने वाले हैं। ऐसा ही एक दूसरा ऑप्शन आपको मिलने वाला है ई बूंदी का। दोस्तों ये भी उनतीस ओवर फेंक चुके हैं, छः विकेट टीम के लिए निकाले हैं। इन्होंने भी पहले ही मुकाबले में चार विकेट निकाले थे, दूसरे मुकाबले में दोस्तों कोई विकेट नहीं मिला, तीसरे मुकाबले में दो विकेट निकाले हैं। यानी ये दोनों ही बॉलर दोस्तों देखा जाए तो लगभग सेम है, इन दोनों में से आप किसी एक को लेकर चलना है।
अब दोस्तों देखने वाले हैं, हो सकता है आप इन दोनों ही बॉलरों को टीम में शामिल ना करें। यदि हांगकांग पहले बल्लेबाजी करता है तो ऐसे में दोस्तों आप इनमें से कोई एक प्लेयर को टीम में शामिल कर कर चलें, ज़्यादातर आप ओटियाना को टीम में शामिल कर कर चलें। लेकिन यदि हांगकांग बाद में बल्लेबाजी करता है यानी चेस करता है तो ऐसे में इन दोनों ही प्लेयरों को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं अपन वी पटेल के बारे में। दोस्तों लास्ट के दोनों मुकाबले इन्होंने नहीं खेले हैं, लेकिन शुरुआत के दो मुकाबले खेले हैं तो वहाँ पर भी ज़्यादा बॉलिंग नहीं की है, इसलिए आप इनको ड्रॉप कर कर चलें। <clears throat> दोस्तों अब बात करेंगे अपन एहसान खान के बारे में, तो 90% लोगों ने टीम में इन्हें शामिल किया है। चार मुकाबलों में 31 ओवर फेंके हैं और 10 विकेट टीम के लिए निकालकर इन्होंने दिए हैं। तो समझ गए होंगे दोस्तों आप, ग्रैंड लीग का शानदार कैप्टन वाइस कैप्टन ये प्लेयर होने वाला है। लगभग ये आपको 8 ओवर कंप्लीट कर कर देने वाला है और पहले ही मुकाबले में 2 विकेट निकाले, इसके बाद 4 विकेट, इसके बाद 4 विकेट। पिछले मुकाबले में विकेट नहीं मिला है, लेकिन ये विकेट आपको गुच्छों में निकाल कर देने वाला है क्योंकि केन्या की टीम सामने कमज़ोर है। इसका मतलब आप इसे अपनी टीम में शामिल करें और ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर जरूर चलें। बात करेंगे दोस्तों गजनफर के बारे में, तो चौबीस मुकाबले चौबीस ओवर अभी तक फेंके हैं, चार चार मैचों में चौबीस ओवर फेंके हैं और चार विकेट टीम के लिए निकाले हैं। पहले मुकाबले में दो, इसके बाद जीरो, इसके बाद एक और एक विकेट टीम के लिए निकाले हैं। दोस्तों हांगकांग के लिए खेलते हैं, यदि पहले बॉलिंग करें तो ऐसे में आप अपनी टीम में शामिल कर कर जरूर चल सकते हैं। और बात करें दोस्तों तो ये ऐसा नहीं है कि 24 ओवर फेंके हैं तो 6 ओवर के आसपास ही फेंकेंगे। पिछले मुकाबले में 9 ओवर फेंके हैं, उसके पहले 2 ओवर फेंके हैं, इसके पहले 6 और इसके पहले 7, यानी दोस्तों पिछले सेकंड मुकाबले को छोड़ दें तो लगभग ये 7 से 8 ओवर आपको कर कर देने वाले हैं। दोस्तों बात करेंगे शुक्ला के बारे में, तो ये प्लेयर ऐसा है 28 ओवर इन्होंने फेंके हैं, 5 विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। ये प्लेयर जरूर आपको 6 से 7 ओवर जरूर कर कर देने वाला है। पहले मुकाबले में एक, दूसरे मुकाबले में एक, तीसरे मुकाबले में एक और चौथे मुकाबले में 2 विकेट टीम के लिए निकाले हैं। पर मैच में विकेट निकाल रहा है, इसका मतलब आप इन्हें अपनी टीम में शामिल करें क्योंकि हांगकांग की टीम दोस्तों मजबूत है केन्या के मुकाबले में। अब बात करेंगे सबसे नीचे आना दोस्तों, इसको आप ड्रॉप बिल्कुल मत करना। 22% ही लोगों ने टीम में शामिल किया। खास तौर पर आप हेड टू हेड में ज़रूर इनको ड्रॉप ना करें। यहाँ पर ये आपके लिए डिफरेंट पिक भी होने वाला है और शानदार ऑप्शन भी दोस्तों आपके लिए होने वाला है क्योंकि दो ही मुकाबले इन्होंने अभी तक खेले हैं। सबसे पहली चीज़ दे, दोस्तों देखिएगा, सबसे नीचे ये आपको मिलने वाले हैं तो इनके लेने के चांसेस कम हो जाते हैं। वहीं सबसे दूसरी बात दोस्तों, इनके पॉइंट यहाँ पर कम दिखाई दे रहे हैं जबकि इन्होंने मात्र दो ही मुकाबले खेले हैं। पहले मुकाबले में दो विकेट निकाले हैं और दूसरे मुकाबले में तीन विकेट निकाले हैं और दोस्तों एक मुकाबले में छठवें नंबर पर आकर तेरह रन भी इन्होंने बनाए हैं। इसका मतलब दोस्तों ये आपको बॉलिंग करने के साथ साथ रन भी बनाकर देने वाले हैं, तो डिफरेंट पिक के तौर पर ये प्लेयर आपके काम आने वाला है। दोस्तों एक डेमो टीम हमने आपके लिए बनाई है, दोस्तों एक डेमो टीम हमने आपके लिए बनाई है और ये हमने आपके लिए कब बनाई है, जबकि हांगकांग पहले बल्लेबाजी कर रहा है, उसके हिसाब से हमने ये टीम बनाई है। कैप्टन अजीज खान को रखा है, वाइस कैप्टन बाबर हयात को रखा है। लेकिन यदि दोस्तों टॉस में कुछ फेरबदल होता है, केन्या पहले बल्लेबाजी करती है या प्लेइंग इलेवन आने के बाद किसी प्रकार के परिवर्तन होते हैं, तो इसकी जानकारी हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करने वाले हैं। दोस्तों जुड़े रहिए आप हमारे साथ हमारे चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।